जय हिंद दोस्तों, Utkarsh Academy के यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। मैं बसंत कुमार। आज इतिहास के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे और इतिहास में प्राचीन इतिहास के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। मैं इससे पहले जो वीडियो डाला था इतिहास का परिचय में, वहाँ मैं बता चुका हूँ कि इतिहास कैसे हम लोग पढ़ सकते हैं, कैसे आसानी से समझ सकते हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है, आप नीचे लिंक पे क्लिक करें और वो वीडियो को पहले देखें और समझें, तब इस वीडियो को देखें ताकि आपको अच्छे से अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो देखिए दोस्तों, प्राचीन भारत में मैं उसमें भी बताया था, इसमें भी बता दे रहा हूँ, हिंट कर दे रहा हूँ। प्राचीन भारत में मैं मुख्य रूप से चार टॉपिक पे चर्चा करूंगा, ठीक है। सबसे पहला होगा सिंधु हड़प्पा सभ्यता, ठीक है। दूसरा हम चर्चा करेंगे मगध महाजनपद, जहाँ पे भारत को सोलह अलग अलग राज्यों में बांटा गया था, ठीक है। और तीसरा चर्चा करेंगे दक्षिण भारत का राजवंश, ठीक है, जहाँ पे हम लोग चोल वंश वगैरह के बारे में चर्चा करेंगे। चौथा चर्चा करेंगे धार्मिक आंदोलन। धार्मिक आंदोलन में जो दो धर्म का उत्पत्ति हुआ था, जैन धर्म और बौद्ध धर्म। मुख्य रूप से हम बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बारे में धार्मिक आंदोलन में चर्चा करेंगे, ठीक है। लेकिन आज इस वीडियो में चूंकि ये प्राचीन भारत का पार्ट वन है, इसलिए हम इसमें चर्चा करेंगे सिर्फ दो पार्ट्स। उसमें दो पार्ट्स कौन कौन सा होगा, सिंधु हड़प्पा सभ्यता और मगध महाजनपद, ठीक है। इसके अलावा हम चर्चा करेंगे वेदों का, ठीक है। जो भारत में वेद हैं कितने हैं, चार। और वेद का मतलब क्या होता है, ज्ञान, ठीक है। इन वेदों के बारे में आज इस टॉपिक पे, मतलब इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सिंधु हड़प्पा सभ्यता के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों मैं बता दूं, सिंधु हड़प्पा सभ्यता जो था वो भारत की सबसे पुरानी सभ्यता है। क्या है? भारत का सबसे पुरानी सभ्यता। और सिंधु हड़प्पा सभ्यता में जो लोग थे, ठीक है, जो लोग थे वो कौन थे? द्रविड़ थे। कौन थे? द्रविड़। भारत के मूल निवासी द्रविड़ थे, ठीक है। अगर चर्चा करें कि इसका खोज कैसे हुआ, सिंधु हड़प्पा सभ्यता का खोज, तो दोस्तों अठारह ईस्वी में, ठीक है, अठारह ईस्वी में लाहौर से कराची के बीच में, लाहौर से कराची के बीच में रेल रेल पटरी बिछाने के क्रम में जॉन ब्रंटन और विलियम ब्रंटन के द्वारा इसे देखा गया था, ठीक है। और जब इस पे देखा गया, ठीक है, तब इसको स्टडी किया गया, इसके बारे में जाना गया, तो पाया गया दोस्तों कि ये एक तरह का नगरी सभ्यता थी। क्या थी? नगरी सभ्यता। और नगरी सभ्यता का मतलब होता है कि जहाँ का बनावट सब अच्छे ढंग से हो। जहाँ पे देखा गया कि सिंधु हड़प्पा सभ्यता में नालियों का भी निर्माण बहुत अच्छे ढंग से, कई स्नानागार बनाए गए थे, ठीक है, कई ऐसे भवन बनाए गए थे जो काफ़ी आकर्षक लगता था, देखने में काफ़ी सुंदर लगता था। तो हम लोग एक एक चीज़ के बारे में चर्चा करेंगे, हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं तो यहाँ पे दो शहर थे, पहला कौन था? हड़प्पा। पहला कौन था दोस्तों? हड़प्पा। और हड़प्पा कौन नदी के किनारे था? ठीक है, तो हड़प्पा रावी नदी के किनारे था। कौन नदी? रावी नदी के किनारे था। जबकि दूसरा कौन था? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो, ठीक है। अब मोहनजोदड़ो कौन सा नदी के किनारे था? तो सिंधु नदी के किनारे था, सिंधु नदी के किनारे था, ठीक है। तो पूछा जाए कि हड़प्पा किस नदी के किनारे बसा हुआ था, ठीक है, तो जवाब क्या होगा? रावी नदी के किनारे। अगर पूछा जाए मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे था, तो आंसर क्या होगा? सिंधु नदी के किनारे, ठीक है। आगे का क्वेश्चन अगर देखें तो सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह, सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कहाँ था, कौन था? नाम उसका था लोथल। क्या था? लोथल। ये कहाँ पड़ता है? तो गुजरात में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? गुजरात में, ठीक है। अगर पूछा जाए कि सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन सा था, तो लोथल था। कहाँ पड़ता है? गुजरात में, ठीक है। इसके आगे चर्चा करें, अभी मैं बताया जैसे भवन, काफ़ी अच्छे अच्छे भवन, काफ़ी अच्छे अच्छे नालियाँ बने हुए थे, इसलिए इसे नगरी सभ्यता कहा गया था, ठीक है। तो मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन, मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन का नाम क्या था? तो धान्यागार था दोस्तों। क्या था? धान्यागार, ठीक है। अगर आप नहीं देख पा रहे हैं तो वीडियो को रोक करके आप लिख सकते हैं, ठीक है, हर एक क्वेश्चन को, ताकि आप बाद में भी इसे पढ़ सकें, ठीक है। आगे चर्चा करते हैं कि अर्थव्यवस्था की ताकत क्या थी यहाँ पे, ठीक है। तो सिंधु हड़प्पा सभ्यता की जो अर्थव्यवस्था की ताकत थी वो थी कृषि और पशुपालन। क्या थी? कृषि और पशुपालन, ठीक है। और अगर देखा जाए तो यहाँ पे कई ऐसे वृक्ष थे, ठीक है, जिनको पूजनीय माना जाता था, जिनकी पूजा होती थी। उसमें से सबसे पहले क्या आएगा दोस्तों? तो पीपल का पेड़, जिसकी पूजा आज भी होती है। सबसे पहले देखा गया था कि सिंधु हड़प्पा सभ्यता में भी पीपल का पूजा किया जाता था। जैसे हम लोग आज तुलसी का पूजा करते हैं, ठीक है, तो तुलसी का भी पूजा यहाँ भी किया जाता था। और एक एक कंप्लीट नगरी व्यवस्था था। क्या था? तो नगरी सभ्यता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो अगर यहाँ पे देखा जाए कि सिंधु हड़प्पा सभ्यता में सबसे पहला उत्पादक, सबसे पहला किस चीज़ को उपजाया गया था, ठीक है, तो वो क्या था? कपास था। कपास की खेती सबसे पहले की गई थी, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे सिंधु हड़प्पा सभ्यता के बारे में, ठीक है। अब देखेंगे कि धीरे धीरे ये जब आखिर ये शहर गए कहाँ, ठीक है, तो दोस्तों मैं बता दूं कि सिंधु हड़प्पा या फिर हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो दो शहर था उसका अंत कैसे हुआ अभी तक किसी को पता नहीं चला। कहीं कहीं बताया जाता है कि सिंधु नदी में बाढ़ आने के कारण हुआ है, तो कहीं कहीं बताया जाता है कि नहीं अकाल पड़ने के कारण हुआ है। और इस तरीके से धीरे धीरे क्या हो गई, सिंधु हड़प्पा सभ्यता की अंत हो गई। ठीक है, अंत हो गई तो कुछ दिन के बाद लगभग आज से बत्तीस सौ साल पहले, कब, बत्तीस सौ वर्ष पूर्व भारत में सबसे पहले आर्यंस का आगमन हुआ। किसका आगमन हुआ? आर्यंस का आगमन हुआ। ठीक है, और उनका जो सभ्यता थी वो किस तरह की सभ्यता थी, तो वैदिक सभ्यता थी। और वैदिक सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता थी। क्या थी? ग्रामीण सभ्यता थी। ठीक है, ग्रामीण सभ्यता थी। ग्रामीण सभ्यता का मतलब क्या है? अभी मैं बताया कि सिंधु हड़प्पा सभ्यता जो थी वो एक नगरीय सभ्यता थी। ठीक है, जबकि और जब आर्यंस आए तो वैदिक सभ्यता का जब उन्होंने स्थापना किया तो वो किस तरह की सभ्यता थी, तो ग्रामीण सभ्यता थी। दोनों में अंतर है, एक नगरीय सभ्यता, दूसरा ग्रामीण सभ्यता। नगरीय सभ्यता का मतलब है कि वहाँ पे जितने भी व्यवस्था होंगे वो नगर निगम की तरह होंगे, जबकि ग्रामीण में एक गांव की तरह होंगे। ठीक है, तो देखते हैं कि जो ग्रामीण सभ्यता थी या फिर वैदिक सभ्यता थी जो आर्यंस के द्वारा स्थापित किया गया था, उसका मुख्य व्यवसाय क्या था। ठीक है, तो उसका मुख्य व्यवसाय पशुपालन था। क्या था? पशुपालन था। ठीक है, मुख्य व्यवसाय पशुपालन था। किसका था दोस्तों? ठीक है, तो वैदिक सभ्यता था, वैदिक सभ्यता का था। ठीक है, और देखा जाता है कि लोहा का खोज हो चुका था यहाँ पे। अगर हम लोग सिंधु हड़प्पा सभ्यता में देखा जाए, मतलब it means अगर नगरीय सभ्यता में हम लोग देखें तो वहाँ पे लोहे का कोई वस्तु बना हुआ नहीं मिला था। It means दिमाग में आता है कि वहाँ के लोग खेती कैसे करते होंगे, तो उस समय लोग खेती जो करते थे वो लकड़ी से बना हुआ हल से करते थे। ठीक है, लेकिन जब आर्यंस आए, आर्यंस वैदिक सभ्यता का जब स्थापना किया, ठीक है, तो वहाँ पे लोहे से बने कुछ वस्तु प्राप्त हुए। इससे पता चलता है कि आज से बत्तीस सौ साल पहले लोहे की खोज हो चुकी थी। दोस्तों एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, ठीक है, वैदिक सभ्यता का जो इम्पोर्टेंट पशु थे, महत्वपूर्ण पशु जो था वो क्या था? घोड़ा था। क्या था दोस्तों? घोड़ा था। ठीक है, तो धीरे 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 ये जो ग्रामीण सभ्यता था, वैदिक सभ्यता जो था, ठीक है, वो भी धीरे धीरे एक नगरीय सभ्यता में बदल दिया गया और बदल गया। जब ये नगरीय सभ्यता में बदल बदल गया तब भारत को सोलह राज्यों में बांट दिया गया, जिसको हम लोग कहते हैं सोलह महाजनपद। ठीक है, सोलह राज्य को ही क्या कहते हैं? महाजनपद कहते हैं।
महाजनपद कहते हैं, ठीक है। तो वो सोलह महाजनपद कौन कौन थे, ठीक है, मैं कुछ नाम बता देता हूँ, जैसे मगध, अंग, काशी, अवंतिका, कौशल, ये सब जो थे वो सोलह महाजनपद थे। तो ये सोलह महाजनपद में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है पहला मगध, ठीक है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? मगध और अवंतिका, दोनों क्यों है? मगध, ठीक है। मगध सबसे शक्तिशाली शक्तिशाली राज्य था, ठीक है, जबकि अवंतिका अवंतिका सबसे बड़ा था, ठीक है। इसलिए हम लोग मुख्य रूप से ये दो के बारे में चर्चा करेंगे। मगध सबसे शक्तिशाली क्यों था? तो चूंकि मगध के दोनों ओर दोस्तों जो मगध राज्य था, ठीक है, उसके दोनों ओर नदी बहती थी और नदी बहने के कारण यहाँ के लोग जो थे वो कृषि कार्य आसानी से कर पाते थे, खेती आसानी से कर पाते थे, ठीक है। दूसरी ओर विंध्याचल श्रेणी जो है, ठीक है, वो बिल्कुल मगध से पास होकर के गुजरती थी, ठीक है। इससे क्या होता था कि चारों तरफ जंगल थे और जंगल होने के कारण मगध के लोगों को लकड़ी और जंगलों से जंगली जानवर प्राप्त हो जाते थे, जिसको वे लोग युद्ध में प्रयोग करते थे। इससे क्वेश्चंस भी आता है, ठीक है, कि युद्ध में हाथी का प्रयोग करने वाले सबसे पहला राज्य कौन सा था? तो मगध था, ठीक है। यही कारण है कि मगध जो है वो सबसे शक्तिशाली राज्य बना। और अवंतिका का चर्चा करें तो चूंकि अवंतिका क्षेत्र में बड़ा था इसलिए ये सबसे बड़ा राज्य कहलाया, ठीक है। और इससे एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है दोस्तों, वो क्या है कि सोलह महाजनपद का जो उल्लेख है वो एक बौद्ध ग्रंथ में किया गया है। किसमें किया गया है? बौद्ध ग्रंथ में। तो इंपॉर्टेंट इसमें है उस बौद्ध ग्रंथ का नाम। उस बौद्ध ग्रंथ का नाम क्या है? तो अंगुत्तर निकाय। उस बौद्ध ग्रंथ का नाम क्या है? अंगुत्तर निकाय। ये एक तरह का बौद्ध ग्रंथ है जिसमें भारत के सोलह महाजनपद का उल्लेख किया गया है, ठीक है। तो ये थे, आगे हम लोग चर्चा करेंगे। चूंकि मगध एक शक्तिशाली राज्य था, ठीक है, तो यहाँ पे कई शासक आए, ठीक है, अपनी शासन व्यवस्था लागू किया, ठीक है, कई वंश की स्थापना की है, ठीक है। तो चलिए अब इसका सेकेंड टॉपिक हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है, जो क्या था? तो मगध महाजनपद था। दूसरा क्या था? मगध महाजनपद,
जी हम फ़ोटो नहीं लेते हैं।
महाजनपद, ठीक है। इससे पहले कि मैं यहाँ के शासक और शासन व्यवस्था के बारे में चर्चा करूं, कुछ क्वेश्चन बता दूं, ठीक है, मगध महाजनपद के बारे में। तो दोस्तों इससे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या मिलता है कि इसकी प्रारंभिक जानकारी, मगध महाजनपद की जो प्रारंभिक जानकारी है वो कहाँ से हमें प्राप्त होती है? तो महाभारत से होती है। कहाँ से होती है? महाभारत से मिलती है। तथा मगध का पहला प्राचीन राजधानी क्या था? गिरिब्रज था, ठीक है, गिरिब्रज गिरिब्रज। मगध का प्राचीन राजधानी कहाँ था? गिरिब्रज, जिसको राजगृह भी कहते हैं, राजगृह भी कहते हैं। ठीक है, अगर पूछा जाए कि मगध की सबसे प्राचीन राजधानी कहाँ थी, तो आप गिरिब्रज बोलिए या फिर राजगृह बोलिए, दोनों सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए ये थी इससे कुछ इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब चर्चा करते हैं हम लोग शासक और शासकों के द्वारा स्थापित किया गया वंश। तो दोस्तों मगध में, चूंकि मगध एक शक्तिशाली राज्य था, तो यहाँ पे अपना शासन जमाने वाले सबसे पहले व्यक्ति कौन थे? तो बिंबसार थे। राजा का नाम क्या था? बिंबसार। सबसे पहले शासक आए जहां पे मगध में अपना शासन व्यवस्था लागू किया। और बिंबसार किस वंश का स्थापना किए थे? तो हर्यक वंश का किए थे। किसका? हर्यक वंश का किए थे। ठीक है, दूसरा बिंबसार के बाद, बिंबसार के बाद कौन आए? तो शिशुनाग आए। कौन आए? शिशुनाग आए। और शिशुनाग किस वंश का स्थापना किया था? तो नागवंश का किया था, नागवंश का। दोस्तों सीक्वेंस ध्यान में रखिएगा, पहला कौन आए? बिंबसार, दूसरा शिशुनाग, और तीसरा जो मैं बता रहा हूं वो सीक्वेंस में बता रहा हूं और सीक्वेंस में ही आपको याद करना है और लिखना है। ठीक है, इसके आगे महापद्मानंद आए। कौन आए? महापद्मानंद, जिन्होंने नंद वंश की स्थापना की, नंद वंश की स्थापना की। ठीक है, और चौथा जो आए, ठीक है, चौथा नंद वंश के बाद कौन आए थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य आए थे, जिन्होंने मौर्य वंश की स्थापना की। कौन आए थे? चंद्रगुप्त मौर्य, जिन्होंने किसकी स्थापना की? मौर्य वंश की स्थापना की, मौर्य वंश की। ये चार थे। वैसे तो आए और भी शासक है, लेकिन सबसे पहले ये चार के बारे में चर्चा करेंगे। पहले कौन थे? बिंबसार, जिन्होंने हर्यक वंश की स्थापना की। ठीक है, दूसरा शिशुनाग, जिन्होंने नागवंश की स्थापना की। ठीक है, फिर उसके बाद आए महापद्मानंद, जिन्होंने नंद वंश की स्थापना की। उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य, जिन्होंने मौर्य वंश की स्थापना की थी। ठीक है, तो चलिए इसमें से सबसे पहले, इसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो मौर्य वंश है दोस्तों, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस मौर्य वंश से ही पूछा जाता है। ठीक है, लेकिन मौर्य वंश के साथ साथ हम सारे वंश के बारे में चर्चा करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होगा मैं उसके बारे में बताऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले चर्चा करते हैं बिंबसार, जिन्होंने हर्यक वंश की स्थापना की थी। ठीक है, हर्यक वंश की स्थापना किसने की थी? तो सबसे पहला क्वेश्चन बन जाता है कि पूछा जाएगा हर्य वंश, हर्यक वंश की स्थापना किसने की? तो बिंबसार ने की। ठीक है, इससे जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है देखिए, तो वो क्या है कि बिंबसार की मृत्यु किस कैसे हुई थी। ठीक है, बिंबसार को किसने मारा? ठीक है, तो बिंबसार को उनका खुद का बेटा अजातशत्रु ने मारा था। ठीक है, किन्होंने मारा था? अजात शत्रु, ठीक है, जो बिंबिसार का अपना बेटा थे, ठीक है, कौन थे? पुत्र थे। क्यों मारा था? तो सत्ता के लालच में, गद्दी पे बैठने के लिए। जो अजात शत्रु थे उन्होंने बिंबिसार की क्या कर दी? हत्या कर दी, ठीक है। अब अजात शत्रु की भी हत्या किसने कर दी? इन्हीं का बेटा, जिनका नाम उदायन था। क्या था? उदायन, ठीक है, जो किनका पुत्र थे? अजात शत्रु के पुत्र। इन्होंने भी क्यों किया था? तो सत्ता के लालच में किया था, अपने पिता को मार दिया, ठीक है। और उदायन से जैसे हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे कि जैसी करनी वैसी भरनी, बिंबिसार को किसने मारा? उनका पुत्र मारा, ठीक है, अजात शत्रु ने। तो अजात शत्रु को भी किसने मारा? उन्हीं का पुत्र उदायन ने मारा, ठीक है। उदायन से एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आता है, आप जानते होंगे बिहार के दो प्रमुख नदी गंगा और सोन, गंगा और सोन नदी का जब संगम होता है, ठीक है, वहां पे पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र का निर्माण की स्थापना किसने करवाई थी? उदयन ने करवाई थी, ठीक है। फिर से मैं रिपीट कर देता हूं, कौन कौन से नदी के संगम पे? तो सोन और गंगा नदी दोनों दोस्तों बिहार से, बिहार से होकर के गुजरती है। तो सोन और गंगा नदी के जहां पे संगम होती है, जहां दोनों मिलती है नदी, ठीक है, वहां पे एक पाटलिपुत्र शहर का निर्माण किन्होंने करवाया था? उदयन ने करवाया था, ठीक है। तो ये थे बिंबिसार के बारे में या फिर हर्यक वंश से रिलेटेड। दूसरा हम लोग पढ़ेंगे, दूसरा जो आए थे वो कौन थे? तो शिशुनाग थे। कौन थे? शिशुनाग, जिन्होंने नागवंश की स्थापना की। देखिए इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस तो नहीं पूछे जाते हैं, तो आपको सिर्फ ध्यान क्या रखना है कि नागवंश के संस्थापक कौन थे, स्थापना किसने की थी? तो शिशुनाग ने किया था, ठीक है। तो नाग, शिशुनाग, नागवंश का, ठीक है। और तीसरा अगर चर्चा करें दोस्तों तो तीसरे कौन थे? महापद्मानंद, जिन्होंने नंद वंश की स्थापना की थी। चलिए, महापद्मानंद, ठीक है, जिन्होंने किसकी स्थापना की? नंद वंश की। अब इससे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं मैं उस पर चर्चा करता हूँ, ठीक है। तो जब नंद वंश चल रहा था तो आपने नाम सुना होगा सिकंदर का, ठीक है, मैसेडोनिया के सरकार थे। कहाँ के? तो मैसेडोनिया के सरकार सिकंदर इन्हीं नंद वंश के शासनकाल में ही भारत पे आक्रमण किया था, ठीक है। कौन? मैसेडोनिया के सरदार सिकंदर जिनका नाम था, ठीक है। इसके अलावा इससे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है, सिकंदर और पौरख राजा पोरस के बीच एक युद्ध हुई थी, किस नदी के किनारे? झेलम नदी के किनारे।
झेलम नदी के किनारे। किसके किसके बीच? सिकंदर और पोरस, राजा पोरस के बीच में। किस नदी के किनारे? झेलम नदी के किनारे एक युद्ध हुआ था। इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है उस युद्ध का नाम है। तो वह युद्ध का नाम क्या था? तो हाइडेस्पिन था। क्या था? हाइडेस्पिन, हाइडेस्पिन। ठीक है, सिकंदर और पोरस के बीच में जो युद्ध झेलम नदी के किनारे लड़ा गया था, उस युद्ध का नाम क्या था? हाइडेस्पिन था। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इससे आगे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है तो वह है सिकंदर की मृत्यु। तो सिकंदर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो बेबीलोन में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? बेबीलोन में। ठीक है, पूछा जाएगा कि सिकंदर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो बेबीलोन में हुई थी। और फिर नंद वंश के अंतिम शासक कौन थे? घनानंद। ठीक है, घनानंद बने। और दोस्तों घनानंद को ही चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने गुरु चाणक्य के साथ मिल करके हराया और फिर नंद वंश को समाप्त कर मौर्य वंश की स्थापना कर दी। फिर से सुनिएगा, घनानंद जो नंद वंश के सबसे अंतिम शासक थे, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने गुरु चाणक्य के साथ मिल करके घनानंद को हराया और नंद वंश की समाप्ति कर दी और उसके जगह पे मौर्य वंश की स्थापना कर दिया। ठीक है, तो चौथा हम लोग जो पढ़ेंगे वो क्या पढ़ेंगे? मौर्य वंश के बारे में। मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। चंद्रगुप्त मौर्य। मैं बताया कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसी से बनता है। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। चलिए चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का नाम क्या था? तो चाणक्य था। क्या था? चाणक्य। नाम सुना होगा आपने। और चाणक्य का बचपन का नाम मैं बताता हूं। ठीक है, तो चाणक्य का बचपन का नाम विष्णुगुप्त और कौटिल्य था। क्या था? विष्णुगुप्त और कौटिल्य, कौटिल्य था। अगर पूछा जाए चाणक्य का बचपन का नाम या फिर चाणक्य का दूसरा नाम क्या था, तो विष्णुगुप्त और कौटिल्य था। अगर दोनों में से एक भी ऑप्शन दिया हुआ है तो आप उसे टिक आउट कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर चलें तो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा, ठीक है, वंश कौन सा था? मौर्य वंश था, लिख लीजिए आप। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो मुद्रा चलाया गया था, ठीक है, उस मुद्रा का नाम क्या था? पण था, पण। ध्यान रखिएगा दोस्तों, वही सारा क्वेश्चंस मैं बता रहा हूं जो सबसे ज्यादा एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो जो मुद्रा चलाई थी चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने मौर्य वंश के शासनकाल में, ठीक है, उस मुद्रा, वो मुद्रा क्या था? पण था। ठीक है, इसके आगे मौर्य वंश का राजपूत किसे कहा जाता है? ठीक है, तो मेगास्थनीज, मेगस्थनीज, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि मौर्य वंश का राजपूत किसे कहा जाता है? तो मेगस्थनीज। और मेगस्थनीज से एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि इंडिका नामक पुस्तक, इंडिका, इंडिका नामक पुस्तक किसने लिखा? तो जवाब में क्या होगा? मेगस्थनीज ने लिखा। ठीक है, चलिए इससे आगे बढ़ते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य की पत्नी कौन थी? पत्नी का नाम क्या था? तो चंद्रगुप्त मौर्य की पत्नी का नाम कार्नेलिया था। क्या था? पत्नी कौन सी, कौन थी? कार्नेलिया, कार्नेलिया थे। क्या था? कार्नेलिया था। और चंद्रगुप्त मौर्य जो थे टोटल आठ राज्यों पे अपना शासन किया था। ठीक है, तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मौर्य वंश के बारे में। अब देखते हैं कि मौर्य वंश के बाद कौन-कौन से शासक आए और किस वंश की स्थापना की। चलिए देखिए, अगले शासक की चर्चा करने से पहले मैं मौर्य वंश के बारे में और कुछ बता देता हूँ। देखिए, मौर्य वंश के जो संस्थापक थे चंद्रगुप्त मौर्य, उन्होंने अंतिम में किस धर्म को अपनाया था? तो जैन धर्म को अपनाया था। ठीक है, किस धर्म को अपनाया था? जैन धर्म को अपनाया था। और फिर चंद्रगुप्त मौर्य के बाद जो अगला शासक बने वो कौन बने? बिंदुसार बने। बिंदुसार बने। ठीक है, और बिंदुसार जो थे वो कुल दस राज्यों पे शासन किए थे। कितने राज्यों पे किए थे? दस राज्यों पे शासन किया था। ठीक है, और बिंदुसार के बाद जो अगला शासक हुआ वो कौन हुआ? सम्राट अशोक। आप नाम सुने होंगे, अशोक। कौन हुए? अशोक हुए। ठीक है, अगला शासक। और अशोक से जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, शिलालेख। शिलालेख जो पत्थरों में कुछ लिखा जाता था उस चीज का निर्माण यही अशोक के शासनकाल में हुआ था। ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैं बता देता हूं कि शिलालेख का खोज सबसे पहले फैनथेलर के द्वारा सत्रह सौ पचास ईस्वी में किया गया था। ठीक है, खोज कब हुआ था? सत्रह सौ पचास ईस्वी में फैनथेलर के द्वारा, फैनथेलर के द्वारा। ठीक है, लेकिन शिलालेख को सबसे पहले पढ़ा कब गया था? तो अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप के द्वारा। अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप, प्रिंसेप के द्वारा। ठीक है, पढ़ा कब गया था? देखिए, खोज कब हुआ था? सत्रह सौ पचास ईस्वी में, लेकिन पढ़ा कब गया था? अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में पढ़ा गया था। ठीक है, और फिर मौर्य वंश के जो अंतिम शासक थे वो बृहद्रथ थे। बृहद्रथ, ध्यान रखिएगा, बृहद्रथ।
ठीक है, वो मौर्य वंश के सबसे अंतिम शासक थे। ठीक है, तो ये थे, इतने सारे क्वेश्चंस थे मौर्य वंश से रिलेटेड। चलिए मैं आगे चर्चा करता हूँ। आगे जो शासक आए, ठीक है, चार मैं बता चुका हूँ। ठीक है, पांचवा, तो पांचवा कौन आए थे दोस्त? तो पुष्यमित्र। कौन आए थे? पुष्यमित्र। कौन आए थे? पुष्यमित्र, जिन्होंने शुंग वंश की स्थापना की, शुंग वंश की स्थापना की। उसके बाद कौन आए पुष्यमित्र के बाद? तो पुष्यमित्र के बाद वासुदेव आए, वासुदेव, जिन्होंने कण्व वंश की स्थापना की। ठीक है, कण्व वंश की स्थापना की। और वासुदेव के बाद, वासुदेव के बाद कौन आए थे? तो सिमुक आए थे। कौन आए थे? सिमुक। ठीक है, और सिमुक किस वंश की स्थापना किया था? तो सातवाहक वंश। कौन सा वंश? सातवाहक वंश, सातवाहक वंश। ठीक है, और फिर उसके बाद कौन आए? सिमुक। सातवाहक वंश के बाद कौन आए? तो श्रीगुप्त आए, जिन्होंने गुप्त वंश का स्थापना किया। श्रीगुप्त, जिन्होंने गुप्त वंश का स्थापना किया। चलिए ठीक है, अब ये चार के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, पढ़ेंगे। तो पुष्यमित्र, देखिए ये, ये, ये और ये, ये तीनों का, जैसे शुंग वंश की स्थापना पुष्यमित्र ने किया, कण्व वंश की स्थापना वासुदेव ने किया, और सातवाहक वंश की स्थापना सिमुक ने किया। ठीक है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब आगे हम लोग चर्चा करेंगे मुख्य रूप से गुप्त वंश के बारे में। ठीक है, जिसका स्थापना किन्होंने किया? श्री गुप्त ने किया। ठीक है, तो चलिए श्री गुप्त के बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, श्री गुप्त जिन्होंने गुप्त वंश की स्थापना की, गुप्त वंश की स्थापना की। ठीक है, और श्री गुप्त जो, जो थे वो कुल छह राज्यों पे शासन किए थे। कितने राज्यों पे? छह राज्यों पे। ठीक है, ये राज्य का मतलब जहां महाजनपद है दोस्तों। ठीक है, जो सोलह महाजनपद में बांटा गया था उसी को राज्य कहा जाता है। तो जब मैं राज्य यूज कर रहा हूँ आप समझ जाएंगे कि वो महाजनपद है। It means हम लोग कह सकते हैं कि टोटल इन्होंने छह महाजनपद पे शासन किया था। ठीक है, गुप्त वंश की चर्चा करें, ठीक है, तो गुप्त वंश के मैं बताया स्थापना कि, किसने की थी? श्री गुप्त ने की थी। और श्री गुप्त टोटल छह राज्यों पे अपना शासन जमाया था। ठीक है, इसके बाद श्री गुप्त के बाद जो आए वो कौन आए? चंद्रगुप्त प्रथम आए। ठीक है, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त आए, ठीक है। और चंद्रगुप्त प्रथम दोस्तों, ठीक है, भूलिएगा नहीं, चंद्रगुप्त प्रथम। चलिए हम प्रथम लिख लीजिए, ठीक है। और चंद्रगुप्त प्रथम का विवाह जिनके साथ हुआ था वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चंद्रगुप्त प्रथम का विवाह जो था वो लिच्छवी राजकुमारी देवी के साथ हुआ था। किनके साथ हुआ था? लिच्छवी राजकुमारी देवी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चंद्रगुप्त प्रथम का जो विवाह हुआ था वो लिच्छवी राजकुमारी देवी के साथ हुआ था, ठीक है। उसके बाद लिच्छवी राजकुमारी देवी का ही पुत्र अगला शासक बना, वो कौन थे? तो समुद्रगुप्त थे। कौन थे? समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, ठीक है। तो समुद्रगुप्त के बारे में मैं पढ़ता हूँ। तो समुद्रगुप्त जो थे वो संगीत प्रेमी थे। क्या थे? संगीत प्रेमी थे। और समुद्रगुप्त ने ही अपने सिक्के पे एक वीणा बजाते हुए देवी का फोटो लगवाया था। किसने लगवाया था? तो समुद्रगुप्त ने लगवाया था, ठीक है। और इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आता है वो है कि भारत का नेपोलियन के नाम से किसे जाना जाता है? तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन, नेपोलियन भी कहा जाता है। तो दोस्तों अगर पूछा जाए कि भारत का नेपोलियन के नाम से किसे जाना जाता है तो जवाब में क्या होगा? समुद्रगुप्त होगा, ठीक है। उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय आया। कौन आया? चंद्रगुप्त सेकेंड, ठीक है। चंद्रगुप्त द्वितीय हम लोग जिसको कह सकते हैं, जिनका नाम विक्रमादित्य भी था, विक्रमादित्य, विक्रमादित्य, ठीक है। समुद्रगुप्त द्वितीय को ही विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है। और सबसे पहले भारत में चांदी का सिक्का इन्होंने ही चलवाया था। भारत में सबसे पहले चांदी का सिक्का किसने चलवाया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने चलवाया था, या फिर उसे हम लोग कह सकते हैं विक्रमादित्य ने चलाया था। उसके बाद चंद्रगुप्त के बाद कौन आया? तो कुमारगुप्त आया। कौन आया? कुमार गुप्त आया, ठीक है। और कुमार गुप्त से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आता है, नालंदा यूनिवर्सिटी, आपने नाम सुना होगा। तो नालंदा यूनिवर्सिटी का निर्माण किसने करवाया था? तो कुमार गुप्त ने कराया था, ठीक है। लिख लीजिए, नालंदा यूनिवर्सिटी काफ़ी फेमस है। नालंदा यूनिवर्सिटी का निर्माण किसने कराया? तो कुमार गुप्त ने कराया, ठीक है। उसके बाद कुमार गुप्त के बाद कौन आया? स्कंदगुप्त। चलो मिटा देता हूं मैं, ठीक है। कुमार गुप्त के बाद कौन आया? स्कंद गुप्त आया।
स्कंद गुप्त, ठीक है। और स्कंद गुप्त जो थे, ठीक है, वो सबसे ज़्यादा भारत में सबसे ज़्यादा कृत्रिम झीलों का निर्माण करवाया था। It means हम लोग कह सकते हैं भारत में सबसे ज़्यादा कृत्रिम झीलों का निर्माण किसने करवाया था? तो स्कंद गुप्त ने करा, करवाया था। और फिर गुप्त वंश का जो अंतिम शासक थे वो कौन थे? तो भानुगुप्त थे। कौन थे? भानुगुप्त थे, भानुगुप्त, ठीक है। तो पूछा जाए कि गुप्त वंश के सबसे अंतिम शासक कौन थे? तो भानुगुप्त थे, ठीक है। तो ये था, ठीक है, मगध महाजनपद के बारे में और मगध महाजनपद में जितने भी शासक आए। चलिए, ठीक है, अब इसके आगे हम चर्चा करेंगे। दोनों टॉपिक दोस्तों आज के पार्ट वन में मैं समाप्त किया, ठीक है, खत्म किया और पढ़ा। अगले वीडियो में हम लेकर के आएंगे इसी का प्राचीन भारत का जब दूसरा वीडियो आएगा तो उसमें हम लोग चर्चा करेंगे बाकी के बचे दो टॉपिक के बारे में, ठीक है। उससे पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता देता हूँ, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वो क्या है, ठीक है, मैं बताया था कि चार टॉपिक के अलावा मैं इस वीडियो में चर्चा करूंगा वेदों के बारे में, ठीक है। वेद, वेद का मतलब ज्ञान, ठीक है। और वेद कुल कितने हैं? चार है। कौन कौन है? तो पहला है ऋग्वेद, ऋग्वेद दोस्तों, तो ऋग्वेद, तो ऋग्वेद को सबसे प्राचीन वेद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्राचीन वेद कहा जाता है, ठीक है। इसके अलावा ऋग्वेद जो है वो संस्कृत भाषा का जनक भी कहा जाता है। किसको? ऋग्वेद को, संस्कृत भाषा का जनक। दोस्तों याद रखिएगा, संस्कृत भाषा का जनक किसे कहा जाता है? तो ऋग्वेद को कहा जाता है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन इससे क्या बनेगा? गायत्री मंत्र आपने सुना होगा, ठीक है, कई लोग पढ़ते भी हैं। गायत्री मंत्र की रचना जो है वो ऋग्वेद में ही की गई है, ठीक है। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट ऋग्वेद के बारे में। चलिए दूसरा मैं चर्चा करता हूँ, तो दूसरा वेद कौन सा है? सामवेद है। कौन सा है? सामवेद, सामवेद। और सामवेद से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या है? तो भारतीय संगीत का जनक सामवेद को कहा जाता है। भारतीय संगीत का जनक किसे कहा जाता है? सामवेद को कहा जाता है, ठीक है। इससे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उसके बाद तीसरा हम लोग पढ़ते हैं यजुर्वेद, यजुर्वेद, ठीक है। और यजुर्वेद से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। तो कृष्ण की उपासना का उल्लेख किसमें मिलता है? यजुर्वेद में। कृष्ण भगवान जो थे, ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं कृष्ण की उपासना का उल्लेख किसमें मिलता है? तो यजुर्वेद में मिलता है। तो लिख सकते हैं आप, कृष्ण की उपासना, का उल्लेख, उल्लेख किसमें मिलता है? तो यजुर्वेद में मिलता है। और सबसे चौथा, ठीक है, सबसे चौथा क्या है? ठीक है, तो वह है अथर्ववेद। अथर्ववेद, अथर्ववेद, अथर्ववेद में मैं प्रीवियस वीडियो में भी बताया हूँ कि जादू टोना और टोटका वाला जो शिकायत है वो इसी से लिया गया है। भारत में जादू टोना टोटका वाला जो शिकायत है, ठीक है, वो किससे लिया गया है? अथर्ववेद से। तो लिख लीजिए आप, जादू टोना व टोटका, ठीक है, ये सारे शिकायत कहाँ से ली गई है? ये सारी चीज़ें कहाँ से ली गई है? तो अथर्ववेद से ली गई है, ठीक है। इसके अलावा जो एक ओवरऑल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो है भारत का आइंस्टीन। भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? तो नागार्जुन को नहीं, वो साउथ इंडियन मूवी वाले हीरो नहीं, ठीक है, बल्कि ये अलग व्यक्ति है नागार्जुन, ठीक है। तो अगर पूछा जाए कि भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है तो वो दोस्तों नागार्जुन, ठीक है, नागार्जुन को कहा जाता है, ठीक है। तो ये था आज प्राचीन भारत का दो टॉपिक, ठीक है। बाकी बचे दो टॉपिक मैं अगले वीडियो में इस, इसी का पार्ट टू में क्लियर करूंगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे मध्यकालीन भारत के एक एक टॉपिक के बारे में मैं चर्चा करूंगा। तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखिए, समझिए, ठीक है, और घर में रहिए, सेफ रहिए। Thank you, जय हिंद।